नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Mayank Chaudhary और आज हम डिस्कस करेंगे कि सोलर पैनल क्या होता है, सोलर पैनल से हम कैसे बिजली बना सकते हैं और कैसे अपने घर का बिजली का बिल कम कर सकते हैं। शुरू करने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो कृपया करके इसे सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करके उसे ऑन करें, जिससे आपको मेरे चैनल की वीडियोस की अपडेट टाइम टू टाइम आती रहे। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं आखिर सोलर पैनल होता क्या है। सोलर पैनल आज की डेट में तीन तरीके के आते हैं। पहला होता है On Grid प्लांट, दूसरा होता है off grid प्लांट और तीसरा होता है हाइब्रिड प्लांट। अगर हम बात करें On Grid प्लांट की तो On Grid प्लांट वो होता है जिसके अंदर हम बैटरीज नहीं लगाते। ये प्लांट डायरेक्टली कनेक्टेड होता है हमारे बिजली विभाग से। जी हाँ, इसके अंदर जितनी भी हम बिजली बनाते हैं वो बिजली डायरेक्ट हम अगर एक्स्ट्रा बिजली बनाते हैं तो वो बिजली विभाग को जाती है। अब हम दूसरे प्लांट की बात करते हैं, वो होता है off grid plant. Off grid plant के अंदर सारा प्लांट सेम होता है, बट उसके अंदर बैटरीज लगी होती हैं। अब बैटरीज का क्या काम होता है, जो सोलर पैनल बिजली बनाता है वो बिजली पहले आपके बैटरीज को स्टोर करता है, बैटरीज को देता है, जिससे वो आपको बैकअप दे पाए। तीसरा होता है हाइब्रिड प्लांट। हाइब्रिड प्लांट के अंदर on grid plant and off grid plant दोनों की तरह ही काम करता है, बस उसके अंदर बैटरीज भी होती है। तो सोलर पैनल जो बिजली बनाता है पहले वो बैटरीज को चार्ज करता है, बैटरीज चार्ज करने के बाद वो आपके घर के सप्लाई में बिजली देता है। तो मैंने कौन सा प्लांट लगाया है, अगर मैं अपनी बात करूं तो मेरे घर में लगा है साढ़े छः किलो वाट का On Grid प्लांट। मेरे घर में जहाँ पे मैं रहता हूँ वहाँ पे बिजली के इतने कट्स नहीं होते, तो मेरे लिए सबसे फ़ायदेमंद सौदा था On Grid प्लांट लगाना। और अगर हम On Grid प्लांट की बात करें तो जैसा कि इसके अंदर बैटरीज नहीं है तो इसकी कोई भी मेंटेनेंस कॉस्ट नहीं होती। इसके अंदर जो पैनल्स लगे हुए हैं इनकी 25 साल की वारंटी होती है। जो मेरा इन्वर्टर लगा हुआ है उसकी लगभग 7 साल की वारंटी है। तो आप मान के चलें कि इसके अंदर मेंटेनेंस कॉस्ट बिल्कुल ही ना के बराबर है। तो अब मैं आपको दिखाता हूं कि मैंने अपने घर में कितना बड़ा सोलर पैनल लगाया है और मुझे उससे क्या-क्या फ़ायदे हो रहे हैं। इस वीडियो को ज़रूर एंड तक देखें, क्योंकि एंड में ही आप डिसाइड कर पाएंगे कि आपके लिए सोलर पैनल आखिर फ़ायदे का सौदा है कि नहीं है। और हाँ, मैं एंड में आपको ये भी बताऊंगा कि मैंने सोलर पैनल से अभी तक कितनी बिजली जनरेट करी है और कितने पैसे कमाए हैं। तो आइए मैं आपको दिखाता हूं अपना सोलर पैनल। जैसा कि आप मेरे पीछे देख रहे हैं, मैंने अपने सोलर पैनल को दो हिस्सों में डिवाइड करा है। पहला हिस्सा है जहां पे आपको दिखेंगी 8 सोलर प्लेट्स, पर प्लेट की कैपेसिटी है 325 वाट। और ये प्लेट्स मैंने लगाई हैं अडानी की, क्योंकि अडानी मेरे को बेस्ट लगी। जितनी मैंने रिसर्च करी मुझे उसके अंदर अडानी बेस्ट लगा।
यहाँ पे है आठ प्लेट्स और आठ प्लेट्स टोटल कैपेसिटी मुझे देती हैं 2.6 किलोवाट्स की। अगर आप मेरे पीछे देख सकते हैं तो वहाँ पे हैं 12 प्लेट्स, छः छः प्लेट्स के दो हिस्सों में मैंने लग, उसको डिवाइड करके लगाया है। वो भी अडानी की प्लेट्स हैं, 325 वॉट की प्लेट है एक, वो मुझे कैपेसिटी देती हैं 3.9। तो अगर हम टोटल ओवरऑल बात करते हैं तो मेरे प्लांट की कैपेसिटी है 6.4 किलोवाट्स। अब मैं आपको दिखाता हूं कि मैंने अपना जो प्लांट है उसमें इन्वर्टर कौन सा लगाया है, कौन सी कंपनी का इन्वर्टर लगाया है और मुझे उससे लगाने का क्या फ़ायदा मिल रहा है। ये है सोफर का इन्वर्टर, सोफर सोलर। ये एक स्मार्ट इन्वर्टर है, जैसे आप देख सकते हैं। ये इसकी वाईफाई स्टिक है, ये इंटरनेट से कनेक्टेड रहता है 24 घंटे। अगर हम बात करें कि आ, मेरे solar plant ने आज कितनी एनर्जी जनरेट करी है तो वो है 21.95 किलोवाट। अभी वक्त लगभग थोड़ी धूप आज कम थी, आज क्लाउडी सा मौसम है तो इसीलिए एनर्जी कम जनरेट हुई है, वरना नॉर्मल डेज में ये 28-29 किलोवाट एनर्जी जनरेट करता है। अगर हम टोटल की बात करें, इस प्लांट को लगवाए हुए लगभग लगभग एक साल 10 महीने हो चुके हैं, तो पूरे टेन्योर में इसने एनर्जी जनरेट करी है 14,281। ये बहुत बड़ा नंबर है। और अगर हम बात करें कि अभी करंट पावर क्या चल रही है, शाम का वक्त हो चुका है, तो करंट पावर जो ये जनरेट कर रहा है वो है 1.19, 1.20 किलोवाट। काफ़ी अच्छे स्टैट्स हैं। आइए आगे बढ़ते हैं और इसके बाकी चीज़ों के बारे में देखते हैं। दोस्तों, जैसा कि मैं आपको वीडियो के शुरू से ही बता रहा हूँ, मेरा एक On Grid प्लांट है। On Grid प्लांट के अंदर बैटरीज की रिक्वायरमेंट नहीं होती और इसकी मेंटेनेंस बिल्कुल ज़ीरो होती है। अब बात करते हैं कि इस प्लांट के अंदर क्या-क्या इक्विपमेंट्स हैं। पहला इक्विपमेंट होती है हमारी प्लेट्स, दूसरा इक्विपमेंट होता है हमारा Solar Inverter, बाकी छोटे-छोटे इक्विपमेंट्स होते हैं जो हर प्लांट में ही रिक्वायर्ड होते हैं। जैसा कि आप मेरे पीछे से देख रहे हैं कि ये स्ट्रिप्स जा रही हैं, इन स्ट्रिप्स को कहते हैं अर्थिंग स्ट्रिप्स। काफ़ी लोग अर्थिंग स्ट्रिप्स की जगह अर्थिंग वायर भी डलवाते हैं, लेकिन मैंने अपने प्लांट की सेफ्टी को देखते हुए अर्थिंग स्ट्रिप्स डलवाई हैं क्योंकि ये वायर से अच्छा काम करती है। साथ ही साथ जो ब्लैक कलर की वायर जा रही है वो है electricity वायर। जितना भी ये solar panels दोनों electricity जनरेट करते हैं वो इन वायर के थ्रू नीचे जाती है हमारे electricity पैनल में। साथ ही साथ मैंने एक प्रॉपर लाइटनिंग असिस्टर भी लगवा रखा है जिसको एल ए कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में। एल ए का काम होता है अगर बाई चांस कहीं पे भी बिजली कड़क रही है, कुछ पे घर पे गिर गई या फिर कुछ फॉल्ट हो गया, तो ये सारी electricity एब्जॉर्ब करके उसे ग्राउंड में भेजता है, जिससे कोई भी इलेक्ट्रिक फॉल्ट ना हो। दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूं कि मैंने अपने solar panel में कितने पैसे खर्च करे हैं और इतने पैसे खर्च करने के बाद आखिर मुझे कोई फ़ायदा मिला कि नहीं मिला। और आप लोग सोचते हैं कि अगर हमने solar panel में इन्वेस्ट करा है तो हम अपने पैसे कितने दिनों में, कितने सालों में रिकवर करेंगे और गवर्नमेंट क्या Subsidy देती है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि मैंने इस प्लांट के अंदर लगभग लगभग साढ़े तीन लाख रुपए खर्च करे हैं इस प्लांट को सेटअप करने की, क्योंकि मैंने अपना अच्छा फ्रेम बनाया, बड़ा फ्रेम है और हर चीज़ मैंने ये देखा है कि मेक श्योर करा है कि मैं एक बार ही लगवा रहा हूँ तो क्वालिटी की चीज़ लगवाऊँ। तो लगभग लगभग साढ़े तीन लाख रुपए मैंने इस साढ़े छः किलो वाट के प्लांट में खर्च करे हैं।
अब बात करते हैं जो गवर्नमेंट हमारी Subsidy दे रही है, वो Subsidy कितने महीनों में आती है, कैसे आती है, कैसे अप्लाई करना है। तो उसके लिए भी मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मुझे जो Subsidy मिली है वो उत्तर प्रदेश सरकार से मिली है तीस हज़ार रुपये की, और जो मुझे सेंट्रल गवर्नमेंट से मिली है वो मिली है एटी नाइन थाउजेंड की। तो अगर हम लगभग लगभग बात करें तो मुझे मिली है Subsidy एक लाख उन्नीस हज़ार रुपये की। Subsidy एक लाख उन्नीस हज़ार रुपये की तो मिली, लेकिन कितने महीने लगे? Subsidy आने में लगभग लगभग लगे हैं छः महीने। Subsidy अप्लाई करी मेरी कंपनी ने, जिस कंपनी के थ्रू मैंने ये सोलर पैनल अपने घर में लगवाया था, उन्होंने ही मेरे बिहाफ पे Subsidy के लिए अप्लाई करा और Subsidy डायरेक्टली मेरे अकाउंट में आई। मुझे कहीं पे भी किसी ऑफिस में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ी। बात करते हैं प्लांट लगाने में कितना टाइम लगा, कितने दिन में प्लांट चालू हुआ। प्लांट लगाने में हार्डली पाँच दिन लगे थे सेटअप करने में पूरा प्लांट। और उत्तर प्रदेश बिजली विभाग की मैं यहाँ पे तारीफ़ करना चाहूँगा कि प्लांट लगते ही उन्होंने मेरा net meter लगा दिया। Net meter एक ऐसा मीटर होता है जो आपका इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट दोनों कैलकुलेट करता है। अगेन मैं बताऊंगा, जैसा मेरा प्लांट On Grid प्लांट है, ग्रिड के साथ कनेक्टेड है, तो इस प्लांट में अगर मैं एक्सेस ऑफ electricity बनाता हूं तो वो वापस ग्रिड को जाती है और ग्रिड मुझे उसका पैसा देती है। मेरे बिल के अंदर वो शो होता है कि मैंने आप अभी तक ग्रिड को इतनी electricity दी है। दोस्तों अब मैं आपको बताता हूं कि सोलर पैनल लगवाने के बाद मैंने अभी तक अपना कितना पैसा रिकवर कर लिया है सोलर पैनल से, और क्या हमें सोलर पैनल लगवाना चाहिए कि नहीं लगवाना चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि सोलर पैनल लगवाना चाहिए कि नहीं लगवाना चाहिए। सोलर पैनल आपको तो सपोर्ट कर ही रहा है, प्लस एनवायरनमेंट को भी प्रोटेक्ट कर रहा है। जैसा कि आपको दिख रहा है आने वाले वक्त में बिजली की यूनिट्स दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है, कॉस्ट सरकार कॉस्ट बढ़ाई जा रही है, तो इस प्लांट को लगवाने से आप ज़रूर अपने पैसे बचा सकते हैं, अपना बिजली का बिल कम कर सकते हैं। तो solar panel is a must asset जो आपके घर में लगना चाहिए। On Grid प्लांट लगवाइए अगर आपके यहाँ पे बिजली पूरी आती है, off grid प्लांट लगवाइए अगर आपके घर में ऐसा लगता है कि लंबे लंबे बिजली के कट्स हैं। और अब बात करते हैं कि मैंने अभी तक सोलर पैनल से कितने पैसे कमाए हैं या बचाए हैं। तो लगभग लगभग मैंने इस प्लांट के अंदर लगाए थे दो लाख चालीस हज़ार रुपये। सब टैक्सेस वैक्सेस पे करने के बाद, Subsidy आने के बाद दो लाख चालीस हज़ार से पचास हज़ार रुपये का खर्चा हुआ था। अब बात करते हैं मैंने अभी तक एक साल नौ महीने के अंदर अंदर कितने पैसे बचाए हैं। तो मैंने अभी तक लगभग लगभग एक लाख रुपए इस प्लांट से रिकवर कर लिए हैं, जो कि एक बहुत ही बड़ा अमाउंट होता है। एक लाख रुपए अभी तक प्लांट्स के रिकवर कर चुका हूं। तो उम्मीद है कि आने वाले और दो साल के अंदर इस प्लांट से अपने पूरे ढाई लाख रुपए निकाल लूँगा। उसके बाद जो मेरा प्लांट चलेगा ये एक फ्री ऑफ कॉस्ट प्लांट की तरह काम करेगा।
और मेरा महीने का बिजली का बिल तो बचाएगा ही बचाएगा। अगर हम इसमें आरओआई की बात करें कि रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट हमें कितना मिलता है, तो मैं उसको बोलूँगा कि हमें जहाँ पे मैं रहता हूँ और जो मेरे स्टैट्स कहते हैं वो लगभग लगभग टू परसेंट का आता है। ढाई लाख रुपए मैंने लगाए हैं, मंथली सेविंग होती है लगभग लगभग पाँच हज़ार रुपये की, तो अगर ढाई लाख का दो परसेंट लगाएंगे तो वो होता है पाँच हज़ार रुपये, जो कि मेरा सोलर पैनल जनरेट करके दे रहा है मुझे। अगर आप अपने घर में सोलर पैनल लगवाना चाहते हैं और अगर आपको लगता है कि हाँ अभी आपको ये डाउट है, मैंने उस क्वेश्चन को कवर नहीं करा, तो आप नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट छोड़ सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि आपके हर कमेंट का मैं जवाब दूं और अगर पॉसिबल हुआ तो उस कमेंट को लेके एक प्रॉपर वीडियो भी बनाऊं, जिससे आप ये डिसाइड कर पाएँ कि आपको अपने घर में सोलर पैनल लगवाना है या नहीं। दोस्तों, आशा करता हूं कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी और मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको अच्छी लगी है मेरी वीडियो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक करके उसे ऑन करें। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। आगे मैं आपके लिए लगातार ऐसी ही वीडियोस लाता रहूँगा जिसके अंदर मैं आपको कोई इन्फॉर्मेशन दे पाऊँ। जय हिंद, जय भारत।